प्यारे बच्चों, युद्ध के मैदान में इमोशंस नहीं चलते हैं। किसी भी कंपटीशन में दो चीजें होती हैं, हार या जीत। बी द फाइटर्स. आप फाइटर हो इंडिया के, आपको आगे बढ़ना है। इस लड़ाई में आप उलझे, इस लड़ाई में इमोशनल हुए तो आपका कैरियर टोटली तबाह हो जाएगा। हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बहुत ही खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। और अब आपके तो बोर्ड के एग्ज़ाम भी ख़त्म हो गए हैं और अब कंपटीशन नीट के लिए आप लोग जा रहे हैं। मेरी बेस्ट विशेस आप सबके लिए। प्यारे बच्चों, आपके बहुत सारे मैसेज मेरे को मिले। मैं कुछ नेशनल और इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स में बिजी था। कम्युनिटी पोस्ट में मैंने आपको इसके बारे में बीच-बीच में बताया भी। अप्रैल में होपफुली मैं पूरी तरह से फ्री हो जाऊंगा। फिर हम सीरीज ऑफ वीडियो बायोलॉजी में धमाकेदार निकालेंगे। आपको बायोलॉजी को इस लेवल पे ले जाऊंगा। बायोटेक्नोलॉजी की आप चिंता ना करें, प्लांट टिश्यू कल्चर की चिंता ना करें, बायोकेमिस्ट्री की चिंता ना करें, बॉटनी, जूलॉजी सब आपको यहाँ पे कॉन्फिडेंस पैदा करके बढ़ाई जाए। आपका डर ही खत्म हो जाएगा। यूट्यूब पे मैंने कुछ टीचर्स को रोते हुए देखा, कुछ टीचर किसी इंस्टीट्यूशन को छोड़ के जा रहे हैं, कुछ आ रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बता दूं, कोई भी कंपटीशन, चाहे वो युद्ध के मैदान में हो, चाहे वो यूपीएससी का हो, चाहे वो नीट का हो, जेई का हो, किसी भी लेवल का कंपटीशन जो है दैट इज हार्टलेस, इमोशनलेस. युद्ध के मैदान में इमोशंस नहीं चलते हैं। मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे इसी उलझन में उलझे हुए हैं कि हमारा कोई टीचर किसी प्लेटफॉर्म को छोड़ के चला गया है। अरे प्यारे बच्चों, आपके पास तो कैलकुलेटर डे है। आपने इलेवेंथ में स्टडी की, ट्वेल्थ में स्टडी की, अब आप उस चीज में, उस भाव में, उस इमोशंस में क्यों बह रहे हो? क्योंकि जो कंपटीशन आपका होने वाला है वहां पे ना तो मैं, ना आपके माता-पिता, ना आपका कोई भी टीचर जो आपको बहुत अच्छा है वो एग्जामिनेशन हॉल में नहीं आएगा। तो मेरी आप सबसे, सब प्यारे बच्चों से एक रिक्वेस्ट है, ये टाइम आपका है, आपको कुछ कर दिखाना है, आपको अपनी ज़िंदगी के लिए फाइट करना है। आप उन चीज़ों में मत उलझो कि कोई टीचर किसी प्लेटफॉर्म को छोड़ के चला गया तो कुछ बच्चे रो रहे हैं, कुछ बच्चे गालियां निकाल रहे हैं एक दूसरे को। वैसे ही मैं उन टीचर्स को भी बोलूँगा कि कम से कम आपकी आपस की लड़ाई को बच्चों तक मत ले जाइए, उस लेवल पे मत ले जाइए कि बच्चे का फ्यूचर ही हार्म हो जाए। क्योंकि बच्चा टीन एज में इमोशनल होता है, इमोशनली जुड़ा होता है, उसका गुरु उसके लिए भगवान होता है। तो जो गुरु ने बोला को ब्लाइंडली फॉलो करते हैं। तो आप सब टीचर कम्युनिटी से भी मेरी रिक्वेस्ट रहेगी उन बच्चों को सही रास्ता दिखाएं। और प्यारे बच्चों, युद्ध के मैदान में इमोशंस नहीं चलते हैं। जब हम बंदूक लेके, तलवार लेके मैदान जंग में उतरते हैं तो हम वहां पे ये नहीं बोल सकते कि मेरी मम्मी घर में रह गई, हमारा घर बहुत अच्छा था, मेरा रूम बहुत अच्छा था। आप वहां पे सोचोगे, वहां पे युद्ध के मैदान में दुश्मन के सामने अगर आप सोचोगे तो आपका सर कलम होगा और आपकी मौत होगी। किसी भी कंपटीशन में दो चीजें होती हैं, हार या जीत। वहां पे आपको उस कसौटी पे उतरना है। इमोशंस के ऊपर काबू पाइए और बी द फाइटर, फाइटर की तरह लड़िए। आपकी हार होगी, जीत होगी, उसको भगवान के ऊपर छोड़िए, क्योंकि आपने बहुत संघर्ष किया है, दो साल से आप डटे हैं। और जैसे आप लोग हिम्मत छोड़ रहे हैं कि आपके कुछ टीचर्स, अरे जब वो वहां थे तो वहां भी उन्होंने कमाए, जब वो छोड़ के गए वो वहां भी कमाएंगे। ठीक है, मैं टीचर्स को भी बोलूंगा कि इन बच्चों को सही रास्ता दिखाएं। ये उनकी अपनी इंस्टीट्यूशंस की, टीचर्स की अपनी उनकी कोई उलझने हो सकती हैं या उनके आपस के मतभेद हो सकते हैं। बी द फाइटर्स, आप फाइटर हो इंडिया के, आपको आगे बढ़ना है। इस लड़ाई में आप उलझे, इस लड़ाई में इमोशनल हुए तो आपका कैरियर टोटली तबाह हो जाएगा। जो आपके माँ बाप ने बारह साल तक एक पौधे को सींचा, फर्स्ट में थे, आपके माता पिता तब से आपके साथ खड़े हैं, ठीक है, तो वो आपको सींच रहे थे। आज पौधा तैयार है, आज जब इसके ऊपर फल फूल आने लगेंगे तो आप किसी और ही दुनिया में उलझ चुके हो। बहुत गलत है ये। वी द फाइटर्स, जीत के आइए तो उन टीचर्स को भी खुशी होगी, उस इंस्टीट्यूशन वालों को भी खुशी होगी। मेरी तो बेस्ट विशेज हमेशा ही आप लोगों के साथ है। आप निडर होके पेपर दीजिए। एक अर्जुन की तरह कबूतर की आंख को देखिए, इधर उधर पेड़ पत्तों को मत देखिए। टीचर्स को, स्कूल को, पेरेंट्स को, भाई बहन, ये सब बाद में भी यहीं रहने वाले हैं। आप उनके साथ रो लेना जाके, टीचर्स के साथ इंस्टीट्यूशन में जाके सिंपैथी दे देना उनको कि सर आपको वहां से निकाला गया, हमारी पूरी सहानुभूति है, पर आप विनर होके आइए पहले। मेरी वो एक हार्दिक इच्छा है कि आप एक विनर होके आए। अगर आप लूजर होके आए तो कोई नहीं आपका आने वाला फिर यहाँ पे आपको सपोर्ट करने के लिए। अकेले ही आप कमरे में, बंद कमरे में रोगे ना तो इंस्टीट्यूशन वालों को पता होगा, ना उन टीचर्स को पता होगा कि आप अकेले कमरे में बैठ के रो रहे हो, आपका फ्यूचर तबाह हो चुका है। तो प्यारे बच्चों, विनर की तरह निकल के आइए।
तो प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं जल्दी ही अगले वीडियो। तब तक स्वस्थ रहें, खुश रहें और पूरे जोश में रहें।